Hi friends, welcome है हमारे यूट्यूब चैनल्स पर। Today we have selected test number thirty. Friends, ये हमारा टेस्ट नंबर तीस है। इसमें हमने जो क्वेश्चन लिए हैं ये सामान्य विज्ञान से, जनरल साइंस से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन सभी एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन लिए हैं। ये जितने भी क्वेश्चन हैं ये पूछे गए हैं, एक एक दो दो तीन तीन बार तक क्वेश्चन रिपीट किए गए। Public service commission, R O, A R O, S S C, C G Ls, railway, N T P C, ये जितने भी पुलिस, आर्मी सभी के एग्जाम्स होते हैं, जितने भी अभी तक पूछे गए क्वेश्चन हैं जनरल साइंस से जो इस टॉपिक में लिए हैं सभी पूछे गए क्वेश्चन हैं। ओके, ये All State के जितने भी पीसीएस एग्जाम्स होते हैं, RRB, NTPC, railway, group D, all state के जितने भी Nursing Exams होते हैं, क्योंकि उसमें जनरल साइंस का कुछ सिलेबस होता है जो आता है, जो कवर हो जाएगा खासकर जीके जीएस के अंतर्गत। ओके, तो railway, SSC, IB, intelligence bureau और यूपी ट्रिपल एससी, पेट का सिलेबस भी यही है। पेट के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे क्योंकि ये जनरल साइंस के क्वेश्चन है। Okay, DSSB, SSC, army nursing, CRPF nursing, UP NHM के लिए, आरएएस के लिए, MPPCS, UPPCS, Bihar, Rajasthan, NDA, CDS सभी के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन है। Army GD, army NA, CRPF, BSF सभी के लिए सभी से समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन है क्योंकि क्वेश्चन पूछे गए और रिपीट हुए कई बार। ओके, यहाँ पर हमने ईयर मेंशन नहीं किया, लेकिन ये क्या है, सभी क्वेश्चन पूछे गए। ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे पूछा गया, खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः कौन सी होती है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको आंसर सेलेक्ट करना होगा। अगर आपको आंसर आए तो जरूर कमेंट बॉक्स में अपने आंसर बताएं। इन the last आप बताएं कितने क्वेश्चन सही किए। खाना बनाने में जो प्रयोग की जाने वाली मुख्यतः गैस होती है वो ऑप्शन डी पर मेंशन है, मीथेन गैस होती है। कौन सी गैस? मीथेन गैस। इसका आंसर ऑप्शन डी है। ये भी question public service commission ASM station master में पूछा गया क्वेश्चन है रेलवे में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर two number. SSC CGL army में और क्वेश्चन पुलिस में भी पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। बिल्डिंग उद्योग में निम्न में से कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन सेलेक्ट करें आंसर। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है और सिंपल भी क्वेश्चन है, जो भी आपको आंसर आए तो जरूर अपने आंसर बताएं। ओके, बिल्डिंग उद्योग या बिल्डिंग करने में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। किस गैस का? एसिटिलीन गैस का। कभी-कभी क्या होता है, इस क्वेश्चन पे ऐसा पूछा जाता है बिल्डिंग उद्योग में या बिल्डिंग करने में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है, और आपका आंसर एसिटिलीन होगा। ठीक है, बाय the way कभी-कभी एसिटिलीन प्लस ऑक्सीजन दिया होता है तभी आपका आंसर एसिटिलीन प्लस ऑक्सीजन होगा। मोस्टली ज़्यादा केसेज में एसिटिलीन देखने को मिलता है, लेकिन कई बार कमीशन ने एक दो बार मैंने देखा है पूछा गया एसिटिलीन प्लस ऑक्सीजन O2। ठीक है, तो मोस्टली जो इस्तेमाल की जाती है एसिटिलीन गैस। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें और अपना आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर थ्री, फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व कौन सा होता है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन क्या है इसका राइट आंसर, सेलेक्ट करिए अपना आंसर।
इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है। क्या? सिल्वर ब्रोमाइड। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है रेलवे में, पीसीएस में भी और आरएएस, MPPCS में भी पूछा जा चुका है क्वेश्चन ये। सिल्वर ब्रोमाइड फोटोग्राफी में जो प्रयुक्त तत्व होता है उसे सिल्वर ब्रोमाइड कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर four, very very important question है, काफ़ी सिंपल है। एसएससी में तो ये हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। खाने का सोडा निम्न में से कौन सा है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन क्या है इसका राइट आंसर? अगर आंसर आए तो जरूर सेलेक्ट करें इसका आंसर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या? सोडियम बाइकार्बोनेट, इसे खाने वाला सोडा कहा जाता है, बेकिंग सोडा के नाम से जाना जाता है। इसका जो केमिकल फार्मूला होता है N A H C O three होता है। क्या? N A H C O three. तो इसी को कभी-कभी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट पढ़ा जाता है। एक बार पब्लिक सर्विस कमीशन में और CDS में पूछा गया था इसी के बारे में। इसका ये फार्मूला जैसे होता है बेकिंग सोडा निम्न में से कौन सा है, तो उस पर ऐसा लिखा था सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। ठीक है, तो ये पब्लिक सर्विस कमीशन में भी ऐसा पूछा गया था, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन में। तो ठीक है, जितने भी क्वेश्चन पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछे जाते हैं, खासकर ये जितने भी छोटे मोटे एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और ये एसएससी में बहुत पूछा गया क्वेश्चन है, एसएससी स्टेनो दो हज़ार अठारह में पूछा गया था ये खाने के सोडा का फार्मूला और इसका नाम क्या है। रेलवे में कई बार पूछा जा चुका है सोडियम बाइकार्बोनेट। बाकी और भी नाम होते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, लेकिन आपको ध्यान रखना है सोडियम बाइकार्बोनेट। फार्मूला ये होता है, Na का मतलब होता है सोडियम, H का मतलब होता है हाइड्रोजन, CO का मतलब होता है CO3 का मतलब होता है कार्बोनेट। ओके, तो ध्यान रखना sodium bicarbonate, option B is the right answer. Next question है, यहाँ पर देखिए फार्मूला लिखा हुआ है, अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इसे। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर है फाइव, फाइव पढ़ें फिर अपना आंसर बताएं। ये लिखा है इंडियन गैस किस गैस का मिश्रण है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है ब्यूटेन एवं प्रोपेन का। इंडियन गैस जो होती है किस गैस का मिश्रण होती है, ब्यूटेन और प्रोपेन का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर है सिक्स आपकी स्क्रीन पर। गोबर गैस में मुख्य तत्व कौन सा होता है, इसका राइट आंसर क्या है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है, क्या? मीथेन। मीथेन ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जल जनरली ये रख दिया जाता है सही एग्जाम्स में। ठीक है, तो गोबर गैस में जो मुख्य मुख्य तत्व होता है वो कौन सा होता है, मीथेन गैस होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर question number seven. Question number आप सेवन पढ़ें फिर अपना आंसर बताने की कोशिश करें। घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी में मुख्यतः होता है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन बताने क्या होता है। यहाँ पर गैसेज के नाम दिए गए हैं। एलपीजी में जो गैस होती है बहुताया मात्रा में, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसका आंसर ऑप्शन बी है, ब्यूटेन गैस होती है। ठीक है, कौन सी? ब्यूटेन। ब्यूटेन प्रोपेन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होती है, लेकिन जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें बी ऑप्शन सही होगा, ब्यूटेन। ठीक है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हम सॉल्व करेंगे जब भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। एक बात का ध्यान रखें, जब भी आपको क्वेश्चन सॉल्व कराया कराया जाता है एग्जाम्स में या कमीशन जब भी पूछता है तो आपसे पूछता है कि इनमें से बताना है आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, तो आप ये मत समझें कि जो ऑप्शन नहीं आपने पढ़े तो बाय the way नहीं होगा, लेकिन ऐसा नहीं होता।
ऑप्शन हमेशा आपको वही सिलेक्ट करने होते हैं जो ऑप्शन दिए होते हैं, उन्हीं में से आपको सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ढूंढना होता है। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं आप LPG is composed mainly of the butane और प्रोपेन से मिलके बनी होती है, जो मोस्टली जो पाई जाती है गैस। ओके, नेक्स्ट के क्वेश्चन आपके और देख लें यहाँ पर, यहाँ पर एक पॉइंट मेंशन है, जो नेचुरल गैस होती है उसमें मेथेन और एथेन होती है ज़्यादातर नेचुरल गैस में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, आपकी स्क्रीन पर पढ़ें और अपना आंसर बताएं। निम्न में से मार्स गैस किसे कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन ये। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, मीथेन को मार्स गैस के नाम से भी जाना जाता है। किस गैस के नाम से? मार्स गैस के नाम से जाना जाता है। ये जैसे कि धान के खेत होते हैं, दलदली क्षेत्र होते हैं, उनमें क्या होता है, ये गैस निकलने लगती है, मीथेन गैस। एक बार क्वेश्चन पूछा गया था धान के खेत में से कौन सी गैस निकलती है निम्न में से, तो ये गैस निकलती है मीथेन। एक क्वेश्चन पूछा जाता है दलदली क्षेत्रों में मोस्टली कौन सी गैस पाई जाती है या वहाँ से निकलती है, तो मीथेन गैस निकलती है। जैसे कि बहुत सारे पुराने जो कुएँ होते हैं, वेल, ठीक है, जिन्हें को वेल कहा जाता है या कुआं कहा जाता है, ये जो कुएँ होते हैं इनमें क्या होता है, जब ये बारिश वारिश होती है या ये सूख जाते हैं तो फिर इसमें क्या होता है, दलदल हो जाता है, बहुत सी मिट्टी जम जाती है और इससे बुल्ले निकलने लगते हैं, तो इसमें क्या होता है, मोस्टली मीथेन गैस बन जाती है। और भी अदर गैसेज होती हैं, ठीक है, लेकिन जो जैसे कि कोस्टल एरिया होते हैं समुद्र के, वहाँ पर लकड़ी अकड़ी सड़ने गलने लगती है और भी काफ़ी दलदली एरिया हो जाता है, तो वहाँ पर पेड़ पौधे की लकड़ियाँ सड़ जाती हैं और भी पेड़ पौधे सड़ जाते हैं, तो मोस्टली मीथेन गैस बन जाती है। इसीलिए कहा जाता है जब धान के खेत होते हैं उनमें से कौन सी गैस वहाँ पर बहुतायत पाई पाई जाती है, निकाली जाती निकलती है, ऑप्शन सी मीथेन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर नाइन, निम्न में से कौन जीवाश्म ईंधन है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन सेलेक्ट करें आंसर। जो यहाँ पर फॉसिल फॉसिल फ्यूल है, जीवाश्म ईंधन का मतलब होता है इंग्लिश में से फॉसिल फ्यूल कहा जाता है। इसका जो राइट आंसर है according to option, option C है प्राकृतिक गैस, जिसे नेचुरल गैस कहा जाता है। ठीक है, नेचुरल गैस इसी को कहा जाता है या प्राकृतिक गैस कहा जाता है, तो ध्यान रखना है जीवाश्म ईंधन है ये प्राकृतिक गैस, ये नेचुरल गैस। ओके, जीवाश्म ईंधन क्या होते हैं मैं आपको बता दूं जानकारी के लिए। जीवाश्म ईंधन वो होते हैं जो जो क्या होता है, जिनको धरती के अंदर से निकाला जाता है। क्या होता है, धरती के अंदर या पृथ्वी के अंदर से या पृथ्वी के गर्भ से निकाला जाता है। जैसे कि डीजल हो गया, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, पेट्रोल हो गया, प्राकृतिक गैस। ठीक है, ये क्या होते हैं, इनको नीचे से निकाला जाता है, इनके भंडार होते हैं नीचे, उन्हीं से ये निकाला जाता है, इनका प्रोसेसिंग किया जाता है। ठीक है, तो ये जीवाश्म ईंधन के अंतर्गत आता है ये प्राकृतिक गैस। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टेन, पढ़ें फिर अपना आंसर बताएं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। बायोगैस का मुख्य घटक क्या है, क्या है इसका राइट आंसर? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है। क्या ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है? मीथेन है। बायोगैस का जो मुख्य घटक है मीथेन गैस है। मार्स गैस इसी को कहते हैं मीथेन को। और ध्यान रखिए जितने भी पॉइंट बताए इसके बारे में।
मार्स गैस भी कहते हैं। मीथेन को बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? मीथेन है। गोबर गैस में मुख्य तत्व कौन सा पाया जाता है? मीथेन गैस पाई जाती है, ठीक है। ये सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर इलेवन, इलेवन पढ़े फिर अपना आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से कौन बड़े शहरों की वायु को प्रदर्शित कर, प्रदूषित करता है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सीरियल्स में पूछा गया टीयर फर्स्ट में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या? ऑप्शन सी लेड। बड़े शहरों की जो वायु को प्रदूषित करता है या कंटामिनेट करता है या पॉल्यूटेड करता है, वो ऑप्शन सी पे मेंशन है लेड। इसके कई स्रोत होते हैं, जैसे जो गाड़ियाँ होती हैं, व्हीकल्स होते हैं, इनसे क्या होते हैं, इनके धुएं से ये निकलता है, काफ़ी मात्रा में लेड निकलता है, ठीक है। और इसका सिंबल्स पीबी होता है। क्या? PB, capital P small B, ये पीबी को लेड कहा जाता है, ओके, ध्यान रखना है। और यहाँ पर जो भी पॉइंट मेंशन है इन्हें भी समझ लें, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते रहते हैं। जो कॉस्मेटिक होती है, जो लिपस्टिक होती है, लिपस्टिक में काफ़ी मात्रा में ये लेड पाया जाता है। और लेड बेस्ड पेंट होते हैं, पेंट भी आते हैं जो घरों में पुताई की जाती है या पेंटिंग की जाती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जाकि ज़्यादा चमक आ जाए और काफ़ी शाइनिंग मारे, थोड़ा शार्प टाइप रहे, उसका जो पेंट रहता है थोड़ा चिकना रहे, ठीक है, इसलिए इसमें पेंट भी मिलाया जाता है। तो इसमें क्या होता है, लेड पाया जाता है। इससे ज़रूरी क्यों है जानना इसके बारे में, क्योंकि क्या करता है ये तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, किसको, नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। और भी कई चीज़ें होती हैं जैसे किडनी को प्रभावित करता है और इम्यून सिस्टम को प्रभावित करता है ये, ठीक है। इम्यून सिस्टम को प्रभावित करता है, किडनी फंक्शन को प्रभावित करता है, नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। आप देखें ये पाया कहाँ कहाँ पर जाता है, कहाँ कहाँ से ये इसके सोर्स है। ये लिखा है यहाँ पर लेड बेस्ड पेंट होते हैं, जो मैंने पेंट के बारे में बताया। कॉस्मेटिक वेयर्स होते हैं, जो कॉस्मेटिक का सामान होता है उसमें भी होता है। और अभी कुछ रिसर्च में पता चला था कि जो चॉकलेट होती है, चॉकलेट में भी कुछ मात्रा में लेड पाया जाता है, ओके। हिंदी में इसे सीसा कहा जाता है, क्या? सीसा, लेकिन ये उस सीसे से काफ़ी डिफरेंट होता है, ठीक है। और बशर्ते ये क्या है, उसके कुछ तत्व होते हैं जो इसमें पाए जाते हैं, ओके। कंटामिनेटेड सॉइल मतलब जो प्रदूषित मिट्टी होती है उसमें भी पाया जाता है। चिल्ड्रंस के जो टॉयज होते हैं ताकि वो थोड़े खूबसूरत दिखें और थोड़े से चिकने जैसे दिखें, ज्वेलरी में भी मिलाया जाता है ताकि चमक बनी रहे। और भी कई कार्य होते हैं, स्पार्किंग, इग्निशन, इंजन, एयरक्राफ्ट। जब इन, ये जो एयरक्राफ्ट होते हैं, हवाई जहाज़ वगैरह, जब इन्हें स्टार्ट किया जाता है तो स्पार्किंग करते हैं तो लेड काफ़ी मात्रा में एमिट होता है, इससे निकलता है, ठीक है। Lead is the found in the air में पाया जाता है, सॉइल में, डस्ट में एंड पेंट में, inside outside of the homes are the old buildings. क्या होता है, ओल्ड बिल्डिंग्स में भी पाया जाता है। जितनी भी बिल्डिंग है उन्नीस सौ अठहत्तर के पहले की बनी है, ठीक है, उनमें सब में ऐसे तत्व तो पाए जाते हैं। क्योंकि क्या होता है और भी जैसे कि जो बिल्डिंग्स होती है उनमें जो पेंटिंग की जाती है, पेंटिंग में जैसे पानी आनी आ गया तो ये क्या होता है, पेंट फूल जाता है, तो इसमें क्या है, लेड के काफ़ी ज़्यादा सोर्स हो जाते हैं। वैसे भी जनरली हर एक जगह ये लेड पाया जाता है। और जो मोस्टली जो निकलता है ये, जैसे कि गाड़ियाँ होती हैं, इनका जो धुआं होता है धुएं से काफ़ी ज़्यादा मात्रा में खासकर जो शहरी क्षेत्र के लोग होते हैं वो ज़्यादा प्रभावित होते हैं इससे, ठीक है। गाड़ियों के व्हीकल से, ट्रक के, कार से, मोस्टली सभी गाड़ियों में क्या होता है, फॉसिल फ्यूल यूज किया जाता है। जब ये जलता है या बर्न होता है तो उससे एक जहरीला पदार्थ निकलता है जिसे लेड के नाम से जाना जाता है। ओके, अगर आपसे गैस पूछेंगे तब आप C O two, C O gas बताएंगे। कार्बन मोनोऑक्साइड सबसे जहरीली गैस होती है, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी निकलती है। अगर पूछा जाए गाड़ी या व्हीकल्स से, ट्रांसपोर्टेशन से निकलने वाली या इमिट होने वाली गैस कौन सी होती है सबसे खतरनाक या जहरीली गैस, तो सी ओ होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड कहा जाता है इसी को। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर पॉइंट पढ़ लें यहाँ पर काजेज ऑफ the lead. ये लेड के काजेज लिखे, can adversely affect the nervous system and kidney function and immune system, इन सभी को प्रभावित करता है ये लेड। ओके, एक प्रकार का सब्सटेंस होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेल्व, पढ़ें फिर आंसर बताएं। वनस्पति घी निम्न में से किससे बनाया जाता है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है, क्या हाइड्रोजन से बनाया जाता है। इसका जो सिंबल्स होता है एच होता है, क्या एच होता है। तो वनस्पति जो घी होता है, वेजिटेबल्स जो घी आप देखते होंगे या खाया जाता है या खाया जाता है, ठीक है, तो इसमें जो गैस इस्तेमाल की जाती है वो हाइड्रोजन गैस इस्तेमाल की जाती है। इसके लिए हम एक तत्व बता देते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन गैस आ गया है। अगर क्वेश्चन बाय the way आपसे पूछा जाए पूरे यूनिवर्स में, पूरे यूनिवर्स में, पूरे ब्रह्मांड में, पूरे यूनिवर्स कहें या पूरे ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा मात्रा में गैस कौन सी पाई जाती है, तो आप बताएंगे हाइड्रोजन गैस पाई जाती है। पूरे यूनिवर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए आपके वायुमंडल में जहां आप रहते हैं, जिस पृथ्वी में आप रहते हैं, इस पृथ्वी में जो वायुमंडल है इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है, तब आप बताएंगे नाइट्रोजन गैस पाई जाती है। आप जिस वातावरण या वायुमंडल में रहते हैं यहाँ पर अगर बात करेंगे तो नाइट्रोजन पाई जाती है, सेवेंटी एट परसेंट पाई जाती है। कितनी? Seventy eight percent. अगर पूरी पूरे विश्व की, पूरे ब्रह्मांड की बात करें, क्या पूरे ब्रह्मांड की बात करें, सबसे ज़्यादा गैस कौन सी पाई जाती है? हाइड्रोजन पाई जाती है। कौन सी गैस? हाइड्रोजन। ओके, नेक्स्ट है पॉइंट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें फिर आंसर बताएं। कौन सी गैस सिगरेट लाइटर में प्रयोग की जाती है? पिछले वीडियो का भी क्वेश्चन है ये, और भी ये क्वेश्चन कई बार पूछा भी गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है ब्यूटेन। ब्यूटेन गैस जो होती है सिगरेट लाइटर में भरी जाती है, जिससे क्या होता है लोग सिगरेट पीते हैं या एक प्रकार का इतनी छोटा सा डिवाइस टाइप का होता है, आपको पता होगा इतना, ये रेक्टेंगुलर शेप में एक डिवाइस टाइप का होता है, यहाँ से इग्निशन होता है, यहाँ पर एक बटन होती है, यहाँ से निकलता है और यहाँ पर ऐसे करके सिगरेट होती है, ठीक है। लोग क्या करते हैं इसको ऐसे जलाते हैं, इस बटन को प्रेस किया फिर ये जलने लगती है सिगरेट और फिर आप आराम से पी सकते हैं इसे, ठीक है। <laughs> ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। सिगरेट लाइटर में जो गैस प्रयुक्त होती है वो ब्यूटेन होती है। ओके, काफ़ी इग्निशन करती है इसलिए प्रयोग की जाती है, ज्वलनशील होती है। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर चौदह, सबसे खराब वायु प्रदूषण उत्पन्न करने वाला पदार्थ है, ये बताना है आपको कौन सा है जो सबसे सबसे खराब वायु प्रदूषण उत्पन्न करने वाले पदार्थ है अकॉर्डिंग टू ऑप्शन।
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। मैंने बताया था अभी कार्बन मोनोऑक्साइड कौन सी गैस होती है, पदार्थ या गैस का मतलब ये है कि ये कार्बन मोनोऑक्साइड है, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड ये सबसे जहरीली गैस, सबसे प्रदूषित गैस मानी जाती है। कहते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति इसके संपर्क में आता है, सी ओ के, कार्बन मोनोऑक्साइड के संपर्क में कोई भी व्यक्ति आता है तो ये क्या करती है, रक्त के साथ, ब्लड के साथ जल्दी से क्रिया कर लेती है, रक्त के साथ जल्दी से क्रिया करके ये घुल जाती है और ऑक्सीजन को बाधित करती है और व्यक्ति की थोड़ी ही देर में मृत्यु हो जाती है। ये ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था पब्लिक सर्विस कमीशन में और स्टाफ नर्स में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। वो कौन सी गैस है जो रक्त के साथ अति शीघ्रता से घुल जाती है और, और लोगों को दम घुटन महसूस होती है, तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है, ठीक है। और एक क्वेश्चन पब्लिक सर्विस कमीशन और उसमें पूछा गया था, क्या कहते हैं, आर ओ में, आर ओ एग्जाम्स में पूछा, रेवेन्यू ऑफिसर में पूछा गया था दम घोटू गैस के नाम से किस गैस को जाना जाता है। और रेलवे में एसएससी सीजीएल्स में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। एक क्वेश्चन कई कई एग्जाम्स में भी रिपीट होता रहता है, ठीक है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड को दम घोटू गैस या स्ट्रेंगल गैस के नाम से जाना जाता है, ओके। दम घोटू गैस भी कहा जाता है किसे, कार्बन मोनोऑक्साइड। इसका जो सिंबल होता है सी ओ होता है। अब कुछ चीज़ें समझ लें। देखिए कार्बन सल्फर डाइऑक्साइड के लिए सी ओ टू यूज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड के लिए C O two, S O two sulphur dioxide, carbon dioxide के लिए सी ओ टू यूज करते हैं और कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए बड़ा सा सी बड़ा सा ओ, ठीक है। ये कार्बन मोनोऑक्साइड इसे पढ़ा जाता है। अगर बड़ा सा सी लिखा हो, स्मॉल ये ओ लिखा हो तो इसे कोबाल्ट पढ़ते हैं, ओके। ये एक प्रकार का मेटल होता है। ये सभी फार्मूले काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी कभी फार्मूले लिख दिए जाते हैं, ऐसा नाम नहीं लिखा जाता पूरा पूरा, लेकिन जैसा पूछा गया कमीशन ने वैसा मैंने ले लिया है, ओके। यहाँ पर देखें सोर्स ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड के car, trucks, other vehicles, machinery and fossil fuel. जब भी फॉसिल फ्यूल्स जलता है, कोई भी जैसे पेट्रोल, डीजल, कोयला या कोई भी गैस को जलाया जाता है जिससे धुआं निकलता है, उससे मोस्टली कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड ये दो मेन गैसेज ज़्यादा निकलती हैं उससे। अगर दोनों में से बात किया जाए सबसे जहरीली गैस कौन सी होती है तो कार्बन मोनोऑक्साइड सबसे जहरीली गैस होती है। हमारे रक्त के साथ अति शीघ्रता से हमारे ब्लड में घुल जाती है। जैसे कि मान लो नाक मुँह के माध्यम से आप सांस लेते हैं तो आपकी बॉडी में क्या होती है, बहुत जल्दी ये क्या होती है, इंटरवाइंड हो जाती है, घुल जाती है और, और ऑक्सीजन को क्या करती है, बाधित करती है और कुछ देर में आपकी दम घुटने लगेगी और शीघ्र ही आपकी मृत्यु हो जाएगी, ओके। तो ध्यान रखना है आपको, कभी भी ऐसे धुएं वाले प्लेस में या कभी भी आपको बंद कमरे में किसी प्रकार का अंगीठी या आग जला के आपको लेटना या सोना नहीं चाहिए। कभी भी आपकी अचानक मृत्यु हो सकती है। इसका कारण यही होता है कि आपको पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलती, क्योंकि ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस होती है ओ टू को मार देती है। किसको मार देती है? ओ टू गैस को मार देती है और अपना कब्जा कर लेती है ये कार्बन मोनोऑक्साइड। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप यहाँ पर देख लें। और सीमेंट उद्योग से भी ये कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, डिफॉरेस्टेशन से भी ये इसका निर्माण होता है। मतलब जैसे डिफॉरेस्टेशन का मतलब ये होता है लकड़ी पेड़ पौधे काटे जाएंगे फिर ये जलाए जाएंगे तो कार्बन मोनोऑक्साइड एमिट होगी, carbon dioxide also emitted, emitted that, okay. यहाँ पर देखें fossil fuel like coal, oil and natural gas से भी ऐसा जलाने से निकलता है, ओके।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फिफ्टीन है। फिफ्टीन पे पूछा गया है क्वेश्चन, कौन सा ईंधन न्यूनतम प्रदूषण उत्पन्न करता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार उठाया गया एग्जाम्स में और अभी भी बहुत पूछा जा रहा है, चर्चा में भी हमेशा रहता है। ऑप्शन से इसका राइट आंसर है हाइड्रोजन। ये सबसे कम प्रदूषण फैलाता है हाइड्रोजन गैस। ये पूरे ब्रह्मांड में, पूरे यूनिवर्स में सबसे ज़्यादा जो गैस है वो हाइड्रोजन गैस है पूरे यूनिवर्स में, ठीक है। ये अपना यूनिवर्स है, समझ लें आप। यहाँ पर ये आपका सन है, ये अर्थ है, ये छोटे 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 बहुत सी गैलेक्सियाँ हैं, ठीक है। इसी को यूनिवर्स कहा जाता है। पूरे यूनिवर्स में जो सबसे ज़्यादा गैस है वो कौन सी है? हाइड्रोजन गैस, जिसका सिंबल क्या है? एच है, एच। हाइड्रोजन का एच होता है, हीलियम का एच टू होता है, सॉरी एच ई हीलियम होता है और एच फॉर हाइड्रोजन होता है। तो ध्यान रखिए न्यूनतम प्रदूषण, न्यूनतम प्रदूषण का मतलब होता है सबसे कम प्रदूषण फैलाती है। इसीलिए जापान जर्मनी, जापान जर्मनी में जो बसों के लिए ट्रायल चल रहा है ना, और रेलगाड़ी के लिए वहाँ पर ट्रायल चल रहा है, बन भी गए हैं, कई उपकरण बन गए हैं जो हाइड्रोजन से चलाए जा रहे हैं। किससे? हाइड्रोजन से। और अब जो अपने आप जो बसें आएंगी इन फ्यूचर, आने वाले जो समय में आएंगी, वो हाइड्रोजन से चलाई जाएंगी, क्योंकि ये न्यूनतम प्रदूषण करता है या सबसे कम प्रदूषण करता है, ठीक है। मिनिमम पॉल्यूशन इससे एमिट होता है हाइड्रोजन गैस से, तो इसीलिए इसका ज़्यादा यूज हो रहा है और काफ़ी चर्चा में इसमें अभी काफ़ी एक्सपेरिमेंट किए जा रहे हैं, जापान जर्मनी इंडिया की तरफ से भी किए जा रहे हैं और भी कई जितने भी डेवलप कंट्री हैं सभी कर रही हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है, सबसे न्यूनतम प्रदूषण करता है, इसलिए इसे ईंधन के रूप में लाया जाना काफ़ी अच्छा माना जाएगा, क्योंकि जो पेट्रोल डीजल है, कोयला है, इससे बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पढ़ें, कौन प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है। अभी हमने बताया भी था पिछले अगले क्वेश्चन में, ये ये पिछले क्वेश्चन में हमने बताया था, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्या? मीथेन। प्राकृतिक गैस का जो मुख्य घटक होता है वो मीथेन गैस होता है। मीथेन का अगर फार्मूला की बात करें तो सी एच फोर होता है। क्या होता है? सी एच फोर। एक भाग कार्बन का होता है, चार भाग हाइड्रोजन के होते हैं। जब ये रिएक्शन करते हैं तो ये सी और चार जब हाइड्रोजन के अणु मिल जाएंगे तो ये कार्ब मीथेन बन जाता है, ठीक है। क्या? मीथेन। ये प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है। आप समझें यहाँ पर कई जो तत्व पूछे जाते हैं, प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक मीथेन, गोबर गैस का मुख्य घटक मीथेन, बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन, सबका आंसर ये मीथेन था, ठीक है। और ये जो तीनों क्वेश्चन बताए, प्राकृतिक गैस, बायोगैस, गोबर गैस, इनमें सबका आंसर यही सही होता है मीथेन। और पूछे ये तीनों क्वेश्चन बहुत आया जाते हैं, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर सत्रह, सेवेंटीन नंबर, सभी अम्लों में सबसे सामान्य तत्व है। ये पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा गया क्वेश्चन है और आरओ में भी पूछा पूछा जा चुका है और सीजीएल्स में भी। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी है हाइड्रोजन। जितने भी अम्ल होते हैं वो H प्लस आयन देते हैं। क्या? H प्लस आयन देते हैं। और सभी में जितने भी प्रकार के एसिड होते हैं, अम्ल होते हैं, उसमें सब में हाइड्रोजन समान रूप से पाया जाता है। सामान्य रूप से जनरली या कॉमनली पाया जाने वाला जो एलिमेंट्स होता है, तत्व होता है, वो हाइड्रोजन होता है सभी में।
हाँ, और जितने भी एसिड ये जो अम्ल होते हैं वो क्या करते हैं, एच प्लस आयन देते हैं, इसी को कहा जाता है एच प्लस आयन। और जितने क्षार होते हैं वो ओ एच माइनस आयन होते हैं। क्या ओ एच होते हैं, ओ एच माइनस को क्षार से पहचाना जाता है, ठीक है। जैसे कि एन ए ओ एच, ये लिखा सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये क्या है, एक प्रकार का क्षार है, जो बेसिस कहेंगे इसी को। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर एटीन, पढ़ें फिर अपना आंसर बताने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर एटीन यहाँ पर पूछा गया है, जब इनो लवण को जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनते हैं, इसका कारण क्या है? आपने देखा होगा जो इनो पिया जाता है उसमें क्या होता है, जब उसे जल में या वाटर में या किसी गिलास में डाला जाता है या पिया जाता है तो उसमें क्या होता है, बुलबुले से बन जाते हैं, ऐसे ऐसे छोटे छोटे बुलबुले से बन जाते हैं। इसका कारण क्या होता है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन बताना है आपको कौन सी गैस होती है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी होता है। क्या? Option B C O two gas होती है। सी ओ ऐसे लिखा जाता है, बेस में टू होता है, ठीक है, इसी को कार्बन डाइऑक्साइड पढ़ा जाता है, ठीक है। जब इनो लवण को डाला जाता है जल में तो उसमें जो बुलबुले बन के नजर आने लगते हैं वो किसके कारण होते हैं, वो सी ओ टू गैस होती है। कौन सी गैस होती है? सी ओ टू गैस। इसमें बुलबुले आपने देखा होगा, इस प्रकार के बुलबुले होते हैं। मान लो ये गिलास है या जग है, अपने हिसाब से समझ लेना, जो भी अब आपको कप लग रहा होगा, ठीक है। इसमें जो बुलबुले होते हैं वो सी ओ टू गैस के कारण होते हैं, ओके, जब इनो को डाला जाता है पानी में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन पूछा गया रेलवे में और भी कई एग्जाम्स में। कार्बन डाइऑक्साइड पढ़ा जाता है, अगर इस तरह लिखा हो तो कार्बन डाइऑक्साइड पढ़ेंगे आंसर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, ये पिछले वीडियो का क्वेश्चन है, यहाँ पर पूछा गया था पिछले वीडियो में, साइट्रस फ्रूट में, यहाँ पर मैं लिख लेना, ठीक है, साइट्रस फ्रूट में कौन सा विटामिन पाया जाता है, which vitamin is found in the citrus fruit. According to option mostly सभी लोगों ने इसका आंसर सही दिया था, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या साइट ये साइट्रस फ्रूट में जो पाया जाता है विटामिन सी पाया जाता है, ऑप्शन सी विटामिन सी पाया जाता है, ओके, मोस्टली सभी लोगों का ये सही था। अगर पूछा जाए साइट्रस फ्रूट के जो सोर्स हैं वो क्या क्या हैं, कौन से स्रोत हैं, तो आंवला होता है। क्या आंवला या आंवला कहा जाता है इसी को, ठीक है। आंवला, टमाटर, हरी मिर्च और जितनी भी खट्टी चीज़ें होती हैं, और जैसे कि अमरूद हो गया, तो इन सभी में क्या होता है, विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। अगर सब ऑरेंज हो गया और पपीता में भी विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है। ध्यान रखना क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन उत्तर प्रदेश में पूछा गया था पपीता में मुख्यतः कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है। और कमीशन ने ये आंसर भी सही माना था। और जो और जितने भी अंगूर होते हैं, ग्रेप्स होते हैं, ग्रेप्स में भी ये विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। एक क्वेश्चन पूछा गया था पिछले साल पब्लिक सर्विस कमीशन में, जो साइट्रस फ्रूट होते हैं ये सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं, ये भूमध्य रेखीय क्षेत्र में पाए जाते हैं। भूमध्य रेखी का मतलब होता है मेडिटेरेनियन सी के आसपास पाए जाते हैं। मेडिटेरेनियन सी आपको पता होगा, ये साउथ अफ्रीका है, अपना इंडिया है, यहाँ पर ये एशिया है, सऊदी अरब है और ये अटलांटिक ओशियन है। ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, इसे मेडिटेरेनियन सी कहा जाता है। और ऊपर ये पूरा यूरोप बसा है, ठीक है, इधर रसिया है, यहाँ पर बीच में चाइना, ये अपना इंडिया है, ठीक है, ये अफ्रीका का पार्ट है, इधर साउथ अमेरिका है और यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका है। तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला, यहाँ पर सबसे ज़्यादा अंगूर या खट्टे फल जैसे संतरा, मौसमी, ये सारे उगते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा, ठीक है। भूमध्य रेखीय क्षेत्र कहा जाता है इसी को। तो यही आंसर सही था पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से, ठीक है। जो खट्टे फल होते हैं सबसे ज़्यादा कहाँ उगते हैं, उन्होंने कई कंटिनेंट के नाम दिए थे कि हिंद महासागर और भी कई साउथ अफ्रीका ऐसे करके दिए थे, लेकिन ये सबसे ज़्यादा भूमध्य रेखीय क्षेत्र में उगते हैं या मेडिटेरेनियन सी के आसपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसे आपको बताना होगा क्या है इसका राइट आंसर। अम्ल वर्षा मुख्यतः किस गैस के कारण होती है? कई बार Nursing Exams में भी पूछा जा चुका है, public service commission, railway railway, SSC, army, police, सभी में ये क्वेश्चन कॉमन पूछा जाता है, क्योंकि ये चर्चा में बहुत रहता है ना, क्योंकि ये चिंता का विषय रहता है, इस वजह से ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। Acid rain is mainly due to which gas, according to option बताना है आपको। जो अम्ल वर्षा होती है वो किस किस गैस के कारण होती है, जैसे कि ऑप्शन दिए गए हैं, आपको सिलेक्ट करना है यहाँ से क्या इसका राइट आंसर। अगर चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करें, लाइक ज़रूर कर दिया करें आप, इससे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Okay, thanks for watching friend, thank you, bye bye, take cares.